हेलो दोस्तों, बेटा कैसे हैं आप लोग? आपको पता है कि हम Mechanical properties of fluid पे डिस्कशन कर रहे हैं और आज हम बेटा angle of contact के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने surface tension के बारे में डिस्कस किया था और surface tension, molecular theory, cohesive force, adhesive force, इन सब के बारे में हमने डिटेल में पढ़ाई कर ली है। अब आज का टॉपिक भी हमारे नए सिलेबस में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और टॉपिक छोटा नहीं है। मैं इसे बस एक्सपेरिमेंट्स के जरिए क्या करूंगा, आपके लिए और ज्यादा मजेदार, मजेदार बनाऊंगा ताकि हमें और अच्छे से समझ में आ जाए। मैं जितना बताऊंगा आपने उतना ही कर लिया तो भी आपको angle of contact बहुत ही डिटेल में समझ में आ जाएगा, लेकिन मैं थोड़ा सा टेक्स्ट बुक से ज्यादा बताने वाला हूं। हमें आज टेक्स्ट बुक में लिक्विड के टाइप्स नहीं दिए हैं और उसके लिए हम सबसे पहले लिक्विड के टाइप से शुरू करेंगे। तो हमारा आज का टॉपिक है बेटा angle of contact for a solid liquid pair. For a solid liquid pair का मतलब क्या होता है, यानी एक इसमें क्या रहेगा, लिक्विड रहेगा यानी फ्लूइड रहेगा। अब आप क्या, क्या कीजिए, इस टॉपिक को जाने दीजिए और मेरे एक्सपेरिमेंट में पूरा ध्यान दीजिए ताकि हम आगे बढ़ सके। टॉपिक आपको क्लियर हो गया, क्या है हमारा angle of contact. तो पूरा लेक्चर आज का angle of contact पे है। शांति से पूरा लेक्चर देखिए, डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक्स दी है पहले, पहले लेक्चर्स की, उनका यूज कीजिए और पहले लेक्चर्स भी क्या कर लीजिए, कंप्लीट कर लीजिए। तो चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, मेरे पास यहाँ पे दो ग्लास है। एक ग्लास में बेटा पानी है, प्योर water. अब प्योर water मैं जब कहता हूं तब मैं क्या कहता हूं कि ऐसा पानी है जो एक्वागार्ड से निकला है। आगे समझ मैंने मेरे हिसाब से जो मुझे सबसे ज्यादा प्योर पानी मिल रहा था वो मैंने लिया है। इसका एक कॉइन पकड़ लेंगे यहाँ पे हम। और दूसरा एक ग्लास है जिसमें मैंने क्या डाल दिया है, kerosene डाल दिया है। बेटा अगर आपको दिख सके तो एक बार देखने की कोशिश कीजिएगा, इन दोनों fluids के सरफेसेस भी बहुत ज्यादा अलग है, लेकिन आपको दिखना ज्यादा पॉसिबल नहीं होगा, इसलिए मैं दूसरे एक्सपेरिमेंट से बताने वाला हूं। अगर आपको सरफेसेस दिख जाएंगे, अगर आपने घर पे ये ट्राई किया, एक ग्लास में आपने अगर kerosene लिया और एक ग्लास में अगर आपने पानी लिया प्योर water, तो आपको ये जो सरफेस बनता है इसका, इसमें से ही सारी, सारी चीजें क्या हो जाएगी, सम-, पता लग जाएगी। लेकिन हम दूसरे हिसाब से करेंगे। मैं क्या कर रहा हूं, ये मेरा कॉइन है, इस कॉइन को मैंने एक प्लकर में पकड़ा और इसे क्या करता हूं मैं, पानी में डुबाता हूं और बाहर निकालता हूं। क्या किया देखिए, पानी में डुबाया और बाहर निकाला और इसको हाथ पे रख दिया। इसको सब तरफ से जब मैं देखता हूं तो ये कॉइन क्या हो चुका है, पूरा गीला हो चुका है।
पूरा पानी से गीला है, यानी सब तरफ से इसे क्या लगा है, पानी लगा है। यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे मेरे पास एक कॉइन है जिसके मैं, जिसको मैं पकड़ता हूं, kerosene में डालता हूं। देखिए पूरा kerosene में डाला है, निकाला है। आपके लिए फिर से एक बार डालूंगा, फिर से एक बार निकालूंगा। kerosene से मैंने क्या कर लिया, बाहर निकाल लिया। अब kerosene इसका स्ट्रॉन्ग स्मेल यहां पे आ रहा है, लेकिन मैं यहां पे जब रखता हूं तो मुझे दिखता है कि ये कॉइन सब तरफ से, देखिए मैं इसको फोकस करता हूं अपने कॉइन पर थोड़ा सा, जितना पॉसिबल हो सके। देखिए कॉइन सब तरफ से गीला नहीं है, सिर्फ कुछ कुछ जगह पे हमारा कॉइन कैसा है, वेट है। जैसे ये कॉइन था जो पानी में से निकला था, ये सब तरफ से वेट हो गया था, सब तरफ से क्या हो गया था, गीला हो गया था। लेकिन जो केरो, kerosene में से निकला है ये सब तरफ से वेट नहीं है। आप देखना इसे, और मेटल को ही डिटेक्ट करना। कोई अगर पेपर डालोगे तो पेपर गीला होना ही है बेटा, क्योंकि ये जो वेट करने का स्ट्रक्चर है वो सिर्फ सॉलिड्स और liquids में होता है। अब इन दोनों liquids को हम अलग अलग कैटेगराइज कर सकते हैं बेटा। एक बार फिर से मैं बोलता हूं, मैंने क्या किया था, ये कॉइन था मेरा, मैंने जब पानी में डाला, जो most of the times pure water कह सकते हैं हम, उसमें डाला, मैंने बाहर निकाला तो मुझे दिखा कि सब तरफ से हमारा कॉइन क्या है, वो गीला हो चुका है। और जब मैं इस कॉइन को पकड़ता हूं, और आप घर पे प्लीज kerosene लेके एक्सपेरिमेंट मत कीजिएगा, क्योंकि kerosene इन्फ्लेमेबल लिक्विड है, it can be dangerous. So अगर मैं इसे kerosene में डालता हूं, बाहर निकालता हूं, थोड़ा सा झटकता हूं ताकि बचा हुआ लिक्विड नीचे गिर जाए, और हाथ पे रखता हूं तो मुझे दिखता है कि बहुत सारा एरिया जो है वो कैसा है, गीला नहीं हुआ है। इससे अच्छा ये एक्सपेरिमेंट कब हो सकता है, अगर मैंने पानी बोर्ड पे डाल दिया और kerosene बोर्ड पे डाल दिया। मैं ये क्यों नहीं करूंगा, क्योंकि मेरा बोर्ड उससे खराब हो सकता है। लेकिन अगर डाल दिया तो आपको इजीली समझ में आ सकता है कि एग्जैक्टली कैसे पानी ज्यादा वेट करता है, ज्यादा गीला करेगा बोर्ड को, और kerosene बिल्कुल भी ज्यादा गीला नहीं करेगा। और अगर तीसरे टाइप का लिक्विड मेरे पास आज होता, mercury, अगर mercury होता और mercury में अगर मैं ये कॉइन डाल के निकालता तो बेटा mercury से zero वेट होता था, बिल्कुल भी कॉइन गीला नहीं होगा। तो हमारे पास तीन टाइप के लिक्विड है बेटा, liquid which completely wets the solid surface, liquid which partially wet the solid surface, और तीसरा है mercury का कि जो हमारे पास नहीं है, उसे कहा जाता है liquid which does not wet the solid surface. यानी अगर कोई बर्तन में, कोई वेसल में, कोई ग्लास में हमारे पास mercury है, तो mercury अगर हमने उस ग्लास से निकाल दिया तो उस ग्लास में बिल्कुल भी वेटनेस नहीं होगा, बिल्कुल भी वो अंदर का ग्लास गीला नहीं होगा, दो उसमें mercury था।
समझ में आ रहा है आपको? तो हम तीन टाइप्स को यहाँ पे लिखना शुरू करेंगे। ये आपको टेक्स्ट बुक में नहीं है, ये मैं आपको बता रहा हूं। हमको, हमें इसे पकड़ के मैं क्या करूंगा, angle of contact का टर्म आपको पढ़ाऊंगा। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, देखिए, देखिए तीन चीजें यहां पे हमने एक्सप्लेन की हैं। पहला टाइप का लिक्विड है liquid which completely wets the surface, यानी प्योर water एंड ग्लास, ये था हमारा वो liquid. Liquid which partially wet the surface, partially यानी जो पूरा गीला नहीं करता है, थोड़ा सा पार्शियली वेट यहां पे करेगा, that is kerosene and glass. Liquid which does not wet the surface, हमारे आज पास mercury नहीं है, लेकिन mercury से मैं आपको बता रहा हूं कि mercury में अगर आप पानी डालोगे और मर्क, सॉरी, mercury में अगर आप सॉलिड डालोगे और या कोई कॉइन डालोगे तो अगर वो बाहर निकालेंगे तो वो कैसा रहेगा, ब्लंट रहेगा, यानी वो बिल्कुल भी वेट नहीं होगा। अब ये तीन टाइप के लिक्विड करते क्या है, मैं आपको डायग्राम में देखिए, मैं यहां पे दिखा नहीं पा रहा हूं because horizontal structure कोई भी दिखा नहीं सकता क्योंकि सरफेस हमारा खुद का देखना है। ये जो सरफेस दिख रहा है यहां पे, ये जो फिल्म दिखेगी, इस फिल्म की मैं डायग्राम निकालने की कोशिश करूंगा इन तीन liquids के लिए, और जिनसे हम क्या निकालेंगे, angle of contact निकालने की कोशिश करेंगे। तो डायग्राम एक बार निकालते हैं। तो चलिए डायग्राम साथ में हम निकालेंगे। Liquid which completely wets the surface के लिए डायग्राम जब निकलेगी तब फर्क क्या होगा तीनों इसमें, फर्क यही होगा कि इनका सरफेस कैसा बनता है, इनका फिल्म कैसी बनती है। तो liquid which completely wets the surface ऐसा फिल्म बनेगा। आप कहेंगे सर इसमें क्या फर्क है, तो आप अगर, अगर आप दूसरे देखेंगे तो इसमें आपको फर्क दिखाई देगा, यानी यहां पे सरफेस कैसे आ गया, प्लेन आ गया। देखिए प्लेन यानी क्या, इन दोनों red colour and blue colour, इसमें कोई ज्यादा एंगल बन नहीं रहा है। दूसरा liquid which partially wet the surface अगर आप देखोगे तो इसमें एक थोड़ा सा ऐसा एंगल, ऐसा एक सरफेस दिखेगा जो हम कह सकते हैं यहां से, एक मिनट यहां पे हम लिखेंगे कौन सा, कैसे सरफेस दिख रहा है, कॉनकेव सरफेस दिख रहा है। और अगर mercury in terms of glass होगा तो ये सरफेस ऐसा बनेगा जिसे हम कह सकते हैं कॉन्वेक्स है। तो बेटा ये तीन सरफेसेस ऐसे क्यों बनते हैं, ये तीन सरफेसेस ऐसा क्यों हो रहा है कि liquid which completely wet the surface में ऐसा हो रहा है, liquid which partially wet the surface में ऐसा हो रहा है, liquid which does not wet the surface में ऐसा हो रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है, इसे एक्सप्लेन करेगी हमारी टर्म angle of contact. तो कैसे एक्सप्लेन करेंगे, पहले हम angle of contact explain करेंगे, angle of contact, और फिर उसके एक्सप्लेनेशन में आपको यह समझिएगा कि ऐसे तीन एंगल्स, ऐसे तीन सरफेसेस क्यों क्रिएट हो रहे हैं और ऐसे सरफेस क्रिएट होते हैं। यहां पे हम देख सकते हैं कि प्लेन सरफेस में प्लेन है, कॉन्केव में, और इसमें liquid which partially wet the surface kerosene in terms of glass, जिसमें वो कॉन्केव सरफेस है, mercury in terms of glass ऐसा है, कॉन्वेक्स है। और ये एंगल बहुत ज्यादा बड़ा होता नहीं है कि आपको दिखे कि ऐसे जैसे डिप दिखेगी नहीं, माइन्यूट बहुत ही कम डिफरेंस आएगा जो हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। इसलिए अगर आप घर पे करेंगे तो शायद आपको दिखे भी नहीं, बट ऐसा होता है। और angle of contact की एक डेफिनेशन है जिसमें हम इसे एक्सप्लेन करेंगे, तो ये आप लिख लीजिए, ये आपके बहुत काम आएगा। और आगे बढ़ेंगे तो कमेंट सेक्शन में बोलते रहे कि मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आगे चलते हैं और angle of contact को डिफाइन करते हैं पहले, फिर उसको पकड़ के हम तीन सरफेसेस को क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है बेटा, तो angle of contact सबसे पहले एक्सप्लेन करना है। देखिए angle of contact theta से एक्सप्लेन करेंगे और बहुत ही शांति से एक्सप्लेन करेंगे। तीनों लिक्विड का टाइप कैसा रहेगा ऐसा पहले एक बार पढ़ेंगे डेफिनेशन क्या है, फिर इस हर एक डायग्राम पे उसका क्या करेंगे, एप्लीकेशन करेंगे, फिर angle of contact आपको समझेगा। angle of contact क्या है? Angle of contact between a solid liquid pair. Solid कौन सा है, इसमें सॉलिड कौन सा है, आप डायग्राम को देखते रहिए, इसमें सॉलिड कौन सा है, ये जो रेड कलर का सरफेस है ये कौन सा है बेटा, ये सॉलिड है अपना, हो गया सॉलिड ही। और लिक्विड कौन सा है, ये जो ब्लू कलर का अंदर है हमारे इसमें। और तीन टाइप के लिक्विड हमने पकड़ लिए हैं। तो angle of contact between a solid liquid pair is given by, it is the angle between. अब कौन से दो, दो चीजों में ये एंगल बन रहा है, एंगल दो, दो लाइंस में बनेगा। तो पहली लाइन कौन सी है, टेंजेंट, सॉरी क्या है, it is the tangent drawn to free surface of liquid. Tangent drawn to free surface of liquid आपके समझ में ही नहीं आया है, मैं आपको इन तीनों में ड्रॉ करके दिखाऊंगा। देखिए ये फ्री सरफेस ऑफ लिक्विड है और इसे हमने क्या ड्रॉ कर दी, टेंजेंट ड्रॉ कर दी, यहां पे ड्रॉ होगी, ये होगी टेंजेंट ड्रॉ। ये टेंजेंट क्यों, it should be connecting at only one place. यहां पे ये टेंजेंट यहां पे ड्रॉ होगी, ग्रीन कलर की होगी ड्रॉ। यहां पे तो यहीं पे फ्री सरफेस है, तो यहीं पे हमारी क्या होगी, टेंजेंट ड्रॉ होगी, एक ही कोइंसाइड हो गया। Tangent drawn between free surface, drawn to free surface of liquid and surface of solid, इन दोनों में का वो क्या है, एंगल है। At the point of contact, कि जब सॉलिड और लिक्विड कैसा आ रहा है, कांटेक्ट में आ रहा है। देखिए यहां पे कांटेक्ट सेम है ना, तो यहां पे क्या आ रहा है, कांटेक्ट में आ रहा है, तो वहीं पे क्या ड्रॉ करनी पड़ेगी हमें, टेंजेंट ड्रॉ करनी पड़ेगी। और उस टेंजेंट ड्रॉ करने के बाद जो हमने टेंजेंट वहां पे ड्रॉ की है, उस टेंजेंट ड्रॉ करने के बाद उस टेंजेंट में और सॉलिड सरफेस में टेंजेंट ग्रीन कलर की रेड कलर का क्या है? Solid surface. Tangent green colour की रेड कलर का क्या है? Solid surface. Tangent green colour की रेड कलर का क्या है? सॉलिड सरफेस। कोइंसाइड हो रहा है, है? तो इनमें का एंगल जो है उसे कहा गया angle of contact. But measure कहां से करना है, क्योंकि हम ये ऊपर का भी एंगल ले सकते हैं, नीचे का भी एंगल ले सकते हैं, ऊपर का भी है नीचे का भी। उन्होंने वो भी एक्सप्लेन कर दिया है डेफिनेशन में that it is measured from inside part of liquid, यानी अंदर से गिनिए यहां पे, यानी ये हो गया एंगल यहां पे, this must be inside part of liquid, ये है हमारा इनसाइड पार्ट ऑफ लिक्विड और ये हो गया थीटा, ये इनसाइड पार्ट ऑफ लिक्विड, ये हो गया हमारा थीटा। इसमें तो ये एंगल ही नहीं बन रहा है, तो इसमें थीटा वैसे भी क्या बन रहा है? Zero. Angle of contact वहां पे बन क्या रहा है? Zero. इसलिए आप दो नीचे देखिए, नीचे एंगल्स बन रहे हैं, क्या है? अब डेफिनेशन एक बार फिर से पढ़ते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। It is the angle of contact between a solid liquid pair. It is given by angle between tangent drawn to free surface of liquid, tangent draw कर दी, tangent drawn to the free surface of liquid and surface of solid, and surface of solid at the point of contact and measured from inside part of the liquid, it is called as angle of contact. इसे क्या कहा गया? Angle of contact. अब angle of contact pure water and glass में कितना मिल गया? Zero. Angle of contact कैसा रहा? Zero. यहां पे हम ऐसा कह सकते हैं that angle of contact is acute. Acute यानी क्या? Theta it is less than कितना? 90 degree between liquid which partially wet the surface and glass. और यहां पे angle of contact कैसा है? Obtuse है, यानी theta it is greater than कितना डिग्री बन गया? 90 डिग्री बन गया। ऐसा कह सकते हैं ना? क्यों? Because angle of contact, जैसे इसलिए तो मैं कह रहा था कि अगर हम डायरेक्टली इस डेफिनेशन पे आते थे तो क्या समझता था, इसलिए मैंने इसके पहले का एक्सपेरिमेंट भी परफॉर्म किया, इसलिए मैंने इसके पहले के तीन टाइप्स भी आपको बताया कि बेटा अगर अब आप कह सकते हैं लिक्विड यहां पे कैसा है, completely wets, liquid which completely wet the solid, इसके लिए थीटा कितना रहेगा? Zero रहेगा। थीटा क्यों zero है? क्योंकि रेड कलर पे ग्रीन कलर कोइंसाइड कर रहा है। ये समझ लीजिए आपका सॉलिड सरफेस था, इस पे ये टेंजेंट ड्रॉ हो गई। अब इन दो लाइंस में एंगल कितना है? Zero है, कोइंसाइड हो रही है ना वो, तो कंप्लीटली वेट द सरफेस में कैसा है? सॉलिड है। Kerosene एंड ग्लास कैसा वेटिंग है? Liquid which partially wet the surface, theta कैसा रहेगा? Acute रहेगा। Kerosene, रॉकेल, पेट्रोल, डीजल, इन सब में angle of contact कैसा बनेगा? Theta is less than 90। और अगर mercury एंड ग्लास रहेगा, liquid which does not लिक्विड कैसा है? Does not wet the surface है, तो थीटा हमेशा कैसा रहेगा? Obtuse ही रहेगा बेटा। थीटा हमेशा क्या रहेगा? Obtuse रहेगा। अब ऐसा होता क्यों है, मैं इसका भी आपको एक्सप्लेनेशन बताता हूं, लेकिन आपको डेफिनेशन समझ में आ गई? डेफिनेशन समझ में आ रही है आपको कि क्या हो रहा है, कि एग्जैक्टली हम एंगल कौन सा डिफाइन कर रहे हैं, एंगल कौन सा है? Angle of contact between a solid liquid pair is given by angle between, कौन से दो सिस्टम में का एंगल है? Tangent drawn to the free surface of liquid, tangent हमने ड्रॉ कर दी। अब ये टेंजेंट हम इधर से भी ड्रॉ कर सकते हैं बेटा, ये तो सिली क्वेश्चन है ना, यहां से भी टेंजेंट ड्रॉ ही होगी ना, मैंने एक जगह पे निकाली तो दोनों तरफ से टेंजेंट ड्रॉ, पर बीच में ड्रॉ होगी क्या? नहीं, because it should be at the point of contact. अगर समझ में? तो tangent drawn to the free surface of liquid and surface of solid, कहां पे? At the point of contact, and it should be measured. ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, it should be measured from inside part of liquid. आ रहा है समझ में आपको? तो this is the basic structure. ये हो गया हमारा कौन सा angle of contact का, किससे डिफाइन करेंगे हम? थीटा से डिफाइन करेंगे। Theta will be the angle of contact. और इस थीटा का एक्सप्लेनेशन में theta pure water, that is pure water and glass के लिए जो लिक्विड कंप्लीटली वेट कर रहा है तो उसके लिए क्या बन गया थीटा हमारा zero बन गया। लिक्विड जो पार्शियली वेट कर रहा है वो थीटा कैसा बन गया? लेस देन 90। और जो लिक्विड कैसा कर रहा है, वेट ही नहीं कर रहा है, वैसा कर, कैसा बन गया? Theta is greater than 90। Pure water, kerosene and mercury, ये तो स्पेसिफिक हो गए, लेकिन ये लिक्विड के क्या हो गए बेटा? टाइप हो गए। क्लियर है, समझ में आ गया है, चमका है? तो कर दीजिए कमेंट सेक्शन में ऐसा। आगे बढ़ते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, मैं आपको बताऊंगा। Force is the basic reason, cohesive and adhesive. एक डायग्राम निकाल के बताऊंगा, एक ही डायग्राम में सब क्लियर हो जाएगा आपका, एक ही डायग्राम। आ रहा समझ में? तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए एक्सप्लेन करके बताता हूं एक बार क्या हो रहा है एग्जैक्टली। ये हमारा सॉलिड सरफेस है। मैं इस लिक्विड के लिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, डायग्राम जरा जूम इन करके निकालेंगे, फिर आप इन दोनों के लिए समझ सकते हैं। ये जो रेड कलर का है ये कौन सा सरफेस है, हम सॉलिड सरफेस है, और यहाँ पे लिक्विड है, तो हमारा काम तो यहीं पे है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे। अब देखिए जो यहाँ पे लिक्विड है, यहाँ पे वो लिक्विड का पॉइंट आएगा। उस लिक्विड पे दो Forces एक्ट हो रहे हैं, एक फोर्स एक्ट हो रहा है cohesive, एक फोर्स एक्ट हो रहा है adhesive. अब cohesive फोर्स कहां पे एक्ट हो रहा है? लिक्विड से लिक्विड में एक्ट हो रहा है, which will be acting in downward direction at 45 degree. ये हो गया आपका F C, that is force of cohesion कह सकते हैं हम इसको। और दूसरा इस लिक्विड पे और इस सॉलिड पे एक फोर्स है जिसे कह सकते हैं हम फोर्स ऑफ adhesive स्ट्रक्चर, क्योंकि सॉलिड लिक्विड प्लेयर है ना, तो फोर्स ऑफ अडेजन जो अंदर की तरफ हमें क्या हो रहा है, लेके जा रहा है, तो इसे कहेंगे हम एफ ए। अब सारा जो स्ट्रक्चर है, सारा जो खेल है वो इन दोनों का है। अगर force of adhesion is equals to force of cohesion होगा Force of adhesion is equals to force of cohesion, तो angle of contact नहीं बनेगा, लिक्विड ऊपर नीचे नहीं जाएगा। समझ रहा है आपको? ये कंडीशन किस पे डिपेंडेंट है? इस, मैं पहले ही तो बोल रहा था, इसलिए तो लिक्विड पे डिपेंडेंट है कि लिक्विड किस टाइप का है। लिक्विड अगर कंप्लीटली वेट है, लिक्विड अगर कैसा है, कंप्लीटली वेट द सरफेस, तो adhesive force is equals to cohesive force होगा। थीटा कितना बनेगा हमारा? zero बनेगा। अगर हमारे पास kerosene और ग्लास है, kerosene और ग्लास में क्या होगा? Force of adhesive structure is greater than force of cohesion, force of adhesive is greater than force of cohesive, तो क्या होगा? ये ऊपर, ये फोर्स ज्यादा हो गया, तो हमारा लिक्विड का जो सरफेस है वो यहां तक तो आ रहा है, लेकिन adhesive फोर्स ज्यादा है तो कैसे चला जाएगा? ऊपर चला जाएगा। और इसके अगर उल्टा होगा कि force of cohesive is greater than force of adhesive, तो क्या होगा? ये जो लिक्विड पेयर है हमारा वो ऐसा बनेगा। आ रहा है समझ में आपको? तो लिक्विड विच कंप्लीटली वेट, ये क्या होगा? पार्शियली, एंड ये होगा does not wet, and dependent on F A is greater than F C, F A is less than F C. इस पे हम क्या करेंगे, यहां पे हमारा एंगल बनेगा acute, यहां पे क्या बनेगा? obtuse. ये दो हो गए हमारे angle of contact. आ रहा है आपको समझ में? तो ये स्ट्रक्चर है बेटा angle of contact का, जो प्योरली कहां पे बनता है? Force of adhesive, force of cohesive. अगर दोनों Forces कहां पे, at the point of contact, अगर दोनों Forces कैसे हैं? सेम है, दोनों Forces कैसे हैं? सेम, तो थीटा कैसा बनेगा? zero. अगर कोई adhesive फोर्स ज्यादा है, यानी सॉलिड लिक्विड का पेयर, ऐसा हो सकता है कुछ liquids ऐसे हैं जो लिक्विड लिक्विड का फोर्स कम है। क्यों कम है? क्योंकि वो पार्शियली वेटिंग है। आ रहा है समझ में? तो उनका इंटैक्टनेस कम रहता है, वो इंटैक्ट कम है, तो adhesive फोर्स कैसा है? ज्यादा है। adhesive फोर्स ज्यादा है तो लिक्विड ऊपर चढ़ जाएगा, थोड़ा सा एकदम माइन्यूट चढ़ता है, लेकिन एंगल कैसा क्रिएट होगा? acute क्रिएट होगा। अगर liquid which does not wet the surface है, इंटैक्ट लिक्विड है mercury जैसा, तो cohesive फोर्स कैसा होगा? ज्यादा होगा, यानी उसका इंटरमोलिकुलर फोर्स इतना ज्यादा है कि adhesive फोर्स निग्लिजिबल होता है बेटा उसका, तो it forms a drop like structure inside, तो उसे कहा गया हमारा liquid which does not wet the surface, और angle of contact कैसा बन जाएगा? obtuse बन जाएगा। आ गया समझ में आपको? तो मैंने इतने डायग्राम्स निकाल के आपको बताया, तो आपको होपफुली ये समझ में आ ही गया होगा। angle of contact के ऊपर कोई अगर आपको समझ लीजिए ऐसा क्वेश्चन पूछा गया, देखिए हमारे टाइम पे क्वेश्चन पूछा जाता था ड्रॉ डायग्राम बिटवीन और draw diagram for angle of contact between kerosene and glass, तो ऐसी डायग्राम निकालनी पड़ेगी बेटा आपको, आएगा समझ में? और draw diagram between liquid which partially wet the surface and glass, तो यही डायग्राम आपको निकालनी पड़ेगी। एक आखिरी टॉपिक पढ़ेंगे, Factors which affect angle of contact, कि कौन से फैक्टर्स हैं जो angle of contact को अफेक्ट करते हैं। फॉर्मूला नहीं होने की वजह से हमें तीन थ्योरेटिकल पॉइंट्स ही छोटे-छोटे लिखने पड़ेंगे, वन लाइनर्स, कि जिससे हम आगे बढ़ सके। ये आपको समझ में आ गया? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो पूछूंगा ही नहीं, ये तो रहने देते हैं, ये तो आज का हमारा टॉपिक ही है, इधर ही लिखूंगा और इजीली आपको समझ में आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Factors which affecting angle of contact. बहुत ही इजीली मैंने ये तीनों चारों फैक्टर्स हमें सामने लिख दिए हैं। सबसे पहले क्या लिखेंगे? Nature of solid and liquid. Nature पे क्यों डिपेंडेंट है? Because completely wetting the surface होगा तो थीटा zero है, पार्शियली वेटिंग द सरफेस होगा तो थीटा लेस देन 90 है, does not wetting the surface होगा तो थीटा कैसा है? ग्रेटर देन 90। दूसरा, इंप्योरिटीज अगर प्रेजेंट होगी लिक्विड में, इंप्योरिटीज के बारे में मैं आखिर में डिस्कशन भी करूंगा, क्योंकि इंप्योरिटीज दो टाइप की हो सकती है, एक सोल्यूबल है, एक इनसोल्यूबल है, उस पर angle of contact depend होता है। आगे समझ में? तो अल्कोहल डालेंगे तो अल्कोहल सोल्यूबल प्रॉपर्टी इंप्योरिटी है, तो उससे angle of contact डिक्रीज होगा, इंक्रीज होगा, ये हम बाद में बात करेंगे। लेकिन एक कंफर्म है कि जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा लिक्विड का तो angle of contact कैसा होगा? डिक्रीज होगा, है। और अगर टेम्परेचर इंप्योरिटी कुछ भी नहीं है तो for a given pair of solid and liquid theta कैसा रहेगा? कांस्टेंट रहेगा। angle of contact कैसा रहेगा? कांस्टेंट रहेगा, zero नहीं रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। अगर इनको हमने कुछ भी चेंज नहीं किया तो ग्लास और water के लिए, ग्लास और kerosene के लिए जो angle of contact यहां पे मेरे घर पे है वही angle of contact आपके घर पे भी रहेगा। तो वो तो हम प्रूव कर रहे हैं। आ गया बेटा आपको समझ में? थीटा कैसा है? angle of contact है। तो ये एक आर्टिकल बन गया हमारा angle of contact पे। इसका आगे का आर्टिकल आगे बढ़ेंगे तो बाद में उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये सब लिखिए, मुझे भेजिए, जिनको नंबर चाहिए व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं। नंबर आपको कमेंट सेक्शन में हम पूछेंगे तो हम बताएंगे। आ रहा है समझ में? बहुत ही अच्छे से इसकी padhai कीजिए। कम सिलेबस रह गया है fluids का, तो ये जो बचा है एग्जाम में आने वाला है। आ गया समझ में? तो बेटा चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पढ़ते रहिए। मैं भी आपको पढ़ाता रहूंगा। Thank you.